दोस्तों हिर्दय यानि की हाट हमारे सरीर का सबसे महत्पून अंगों में से एक है जो इनसान के सीने में बाई और इस्थित होता है हाट एक दिन में लगभग एक लाख और एक मिनट में 60-90 बार धरखता है हमारा हिर्दय रक्त को सरीर के सभी हिस्सों में ऑक्सीजन और पोसक तत्वों को पहुचाने का काम करता है लेकिन जब हाट में थोड़ी से भी गरवरी आती है या हाट अपने कार्य को सही तरीके से नहीं कर पाता है और धरकनों में अगर अचानक से बदलाव आ जाए तो इससे हाट अटेक आ जाता है अगर आप अपने हाट को हमेशा स्वस्त और गंभीर समस्याओं से बचा कर रखना चाहते हैं तो हाट में महसूस होने वाले समाने लक्षनों को भी नजर-अंदाज नहीं करना चाहिए खास कर अगर आपको हाट में दर्द हो तो इसे बिल्कुल भी अंदेखा ना करें क्योंकि हाट में दर्द होने की पीछे कई कारण हो सकते हैं इसलिए आईए जानते हैं हाट में दर्द का कारण क्या है या फिर हाट में दर्द क्यों होता है दोस्तो हिर्दे में दर्द होने का पहला कारण है हाट डेक दोस्तो अगर आपको बार बार हाट में दर्द हो रहा है तो इसे नजर अंदाज करने के भूल ना करे हाट पेन के अलावा आपको सीने में दर्द और जलन भी महसूस हो सकती है किसी भी व्यक्ति को दिल का दोरा तब परता है जब रक्त का परवा अबरुद्ध हो जाता है तो अगर आपके सीने में दर्द हो रहा है तो आप डेली 45 मिनट एक्सरसाइज जरूर करे ताकि सरीर में बलड फ्लो बना रहे नमबर टू एंजाइना दोस्तो एंजाइना में भी हाट पेन हो सकता है एंजाइना दिल में खराब रक्त परवा के कारण होता है यहां हिर्दय तक रक्त ले जाने वाली धमनियों की भित्री दिवारों पर मोटी पटिकाओ के निर्मान के कारण होता है इस इस्थिती में धमनिया नेरो हो जाती है और हिर्दय में रक्त की आपूर्ती नहीं हो पाती है ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए असीडिटी दोस्तो असीडिटी की वज़ा से भी आपको हाट में दर्द महसूस हो सकता है असीडिटी में आपको हाट में दर्द के साथ ही पेट और सीने में जलन भी हो सकती है इसलिए एसिडिटी का इलाज जल्द कराईए हाट में दर्ध होने पर आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए तो दोस्तो हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी तो अकर वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद